Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो दोस्तों, आज मैं आपके सामने लेके आ चुकी हूँ Mumbai special monsoon special dabeli recipe, जो कि गाइस बहुत होने वाली है टेस्टी एंड यूनिक सी रेसिपी। तो चलिए गाइस इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसका मसाला प्रिपेयर करेंगे। तो जिसके लिए मैंने पैन रखा है, पैन में रखा है हमने ऑयल और ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। फिर हम यहाँ पे ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। तो मैंने यहाँ पे दो छोटे छोटे प्याज़ों को कट करके यहाँ पे डाल दिया है। फिर उसको हम अच्छे से भून लेंगे पिंक होने तक। फिर हम यहाँ पे ऐड कर देंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट। तो गाइज़ अगर आपके पास जिंजर गार्लिक पेस्ट अवेलेबल ना हो तो आप आधा टुकड़ा अदरक का लेना एंड छः से सात के लिए आप जिन वो गार्लिक के लेना एंड उसको अच्छे से क्रश कर लेना, फिर आप उसमें डाल सकते हो। फिर हम डालेंगे यहाँ पे half table spoon red chilli powder and उसको भी अच्छे से हम कर लेंगे मिक्स। और मिक्स करने के बाद ही हम यहाँ पे ऐड करेंगे टमाटर। तो टमाटर मैंने यहाँ पे एक टमाटर लिया है जिसको मैंने बारीक बारीक पीसों में कट किया था, फिर मैंने यहाँ पे डाल दिया है एंड उसको भी अच्छे से हम भून लेंगे। और इसको करने के लिए हम यहाँ पे डालेंगे वन स्पून सॉल्ट। और सॉल्ट डालने के बाद हमें यहाँ पे इसको करना है मिक्स। और जैसे ये मिक्स हो जाए अच्छे से, उसके बाद हमें डालना है यहाँ पे पाव भाजी मसाला। तो वन स्पून मैंने यहाँ पे ऐड किया है पाव भाजी मसाला और इसको अच्छे से हम कर लेंगे मैश। तो मैश करते हुए हम इसको मिक्स करेंगे एंड में डाल देंगे हम गरम मसाला एंड गरम मसाले को अच्छे से कर लेंगे हम मिक्स। और इसको थोड़ी देर के लिए हम कवर अप करके रख देंगे, जिससे कि जो हमारा टमाटर है वो अच्छे से गल जाए, क्योंकि हम सॉल्ट ऐड कर चुके हैं, जिससे हमारा टमाटर है वो गल के तैयार हो जाएगा। फिर मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, तो मैंने तीन आलू लिए हैं, उनको मैं अच्छे से यहाँ पे मैश कर लूँगी। तो मैश करने के बाद ये जाएँगे सीधा पैन में, जो कि हमारा मसाला तैयार हो रहा है। उस मसाले में हम यहाँ पर डाल देंगे आलू एंड आलू डालने के बाद हम इसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। एंड गाइस अगर आपके पास dabeli मसाला अवेलेबल हो तो वो भी आप ज़रूर डाल लीजिएगा, उससे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी टेस्टीनेस आता है एंड बहुत ज़्यादा टेस्टी होने वाला है ये। फिर उसके बाद हमें फिर से यहाँ पे कश्मीरी मिर्च ऐड करनी है। उसके बाद हमें धनिया पाउडर ऐड करना है, ऐड करना है यहाँ पे दोबारा से सॉल्ट और फिर हम यहाँ पे ऐड कर देंगे सॉल्ट। तो गाइस सॉस नहीं डालनी है, हमें सॉल्ट डालनी है, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। एंड गाइस फिर आप पूछोगे कि ये मैं मसाले दोबारा दोबारा क्यों डाल रही हूँ, क्योंकि जो पहले हमने डाले थे वो प्याज और टमाटर के लिए भुने थे और अब जो डाल रही हूँ वो आलू डालने के बाद के मसाले हैं। तो गाइस फिर हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा वाटर, जिससे कि जो हमारा ये मसाला है ना थोड़ा सा पतला सा बनना चाहिए, ना ज़्यादा पतला होना चाहिए एंड ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए, इसलिए हमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है। फिर इसको अच्छे से मिक्स करना है। तो गाइस देखिए इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल इस प्रकार रहनी चाहिए, ना ज़्यादा थिक और ना ज़्यादा तो फिर गाइस फिर हमें क्या करना है, हमें लेने हैं पाव। अगर आपके पास ऐसे लंबे वाले पाव ना हो तो अभी वो छोटे वाले पाव भी ले सकते हो आप। और अगर आपके पास ऐसे लंबे वाले पाव हो तो आपको क्या करना है, इनको बीच में से डिवाइड कर लेना है। एंड फिर जब ये छोटे छोटे हिस्से में कट हो जाए, उसके बाद हमको फिर एक बार और बीच में से इनको डिवाइड कर लेना है। अब गाइस जो सौंठ की बारी आती है, आपके पास अगर लहसुन वाली चटनी हो तो वो आप ले सकते हो। और अगर आपके पास लहसुन वाली चटनी अवेलेबल ना हो तो आप शेजवान चटनी का यूज़ भी कर सकते हो। तो गाइज़ मैंने यहाँ पे शेजवान चटनी का यूज़ किया है, क्योंकि जो शेजवान चटनी होती है वो भी लहसुन से ही बनाई जाती है। तो गाइज़ आप देख सकते हो ये दस रुपये का पैकेट आता है बस मात्र, बाज़ार में आपको इजीली मिल जाएगा। अगर आपको बड़ी वाली शीशी लेनी है तो वो नब्बे से सौ रुपये के करीब आएगी, वो भी आप परचेस कर सकते हो। तो गाइज़ ये मैंने यहाँ पे जो पाव है मेरे, चारों पाव पे मैंने यहाँ पे डाल दिया है। तो मैं इसको स्प्रेड कर दूँगी बिल्कुल अच्छे से। आपको जितना तीखा पसंद हो आप उतनी यहाँ पे शेजवान चटनी यहाँ पे डाल सकते हो एंड फिर उसको अच्छे से कर लीजिएगा स्प्रेड। तो अब एक साइड तो हमने लगा दिया है यहाँ पे शेजवान चटनी, अब दूसरी साइड हमें क्या लगाना है, दूसरी साइड लगाना है हमें सौंठ। तो गाइज़ इस सौंठ की रेसिपी आपको चाहिए तो वो आप कमेंट करके ज़रूर बता सकते हो। एंड गाइज़ सॉस नहीं लगानी है, सौंठ लगानी है। मैं दोबारा बोल रही हूँ कि सॉस नहीं लगानी है, सौंठ लगानी है। तो गाइज़ हम सौंठ को भी दोबारा से यहाँ पे स्प्रेड कर देंगे। एंड गाइज़ ये वाली जो रेसिपी होने वाली है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने वाली है। अगर गाइज़ जिन लोग मतलब जो लोग इसको फर्स्ट टाइम ट्राई करेंगे उसको थोड़ा अजीब कॉम्बिनेशन लगेगा कि कभी कभी तो मीठा कभी तीखा, बट गाइस जिन्होंने ये पहले से ट्राई कर रखा होगा उसको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है मेरी ये वाली रेसिपी। और गाइस मुझे तो पर्सनली ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगी थी। तो गाइस मैंने सोचा कि आपके सामने भी ये रेसिपी मैं आपके सामने शेयर कर दूँ। तो गाइस फिर हमने जो मसाला प्रिपेयर किया था बना के, वो मसाला भी हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। और गाइस ऐड करने के बाद इसको हम कवर अप कर देंगे। तो गाइस देखिएगा अभी मैं कवर अप करूँगी इसको, मतलब कि इसको सिर्फ हमें पाव का जो ढक्कन है वो लगाना है। ढक्कन मतलब इस पाव को दूसरे पाव के ऊपर रख देना है। तो गाइस कैसी लगी आपको मेरी ये वाली रेसिपी, ये आप कमेंट करना ना भूलिएगा, बिल्कुल कमेंट कर दीजिएगा। एंड गाइस मेरी मेहनत को वो सपोर्ट करिएगा प्लीज़। तो गाइस फिर क्या करना है, हमको तवा लेना है, तवे पर डालना है हमें बटर। गाइस आपको रिफाइंड या फिर ऑयल कोई यूज़ नहीं लेना है, बटर ही लेना है आपको। अगर बटर ना हो तो उसके आप घी ले सकते हो, बट ऑयल नहीं लेना है। और फिर हम इसको दोनों तरफ से सेक लेते हैं। तो अभी गाइस ये पूरी रेसिपी नहीं बनी है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, क्योंकि गाइस जो वो ज़्यादा अच्छी रेसिपी होती है ना उनको बनने में थोड़ा सा टाइम लगता है, और जितना बनने में टाइम लगता है ना उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो गाइस पाव भाजी की रेसिपी किस किस को चाहिए कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि अगर आप चाहोगे तो मैं पाव भाजी की रेसिपी भी लेके आ सकती हूँ। और मैं उस वीडियो में शॉर्ट आउट भी ज़रूर दूँगी। जो भी कमेंट करेगा कि मुझे नेक्स्ट रेसिपी कौन सी चाहिए तो शॉर्ट आउट आपको ज़रूर मिलेगा। एंड गाइज़ इनको अच्छे से हमने सेक लिया है, जैसा कि आप वीडियो में देख ही सकते हो। अब हमें लेनी है नमकीन। अगर गाइज़ आपके पास सेव हो तो वो तो बहुत ही ज़्यादा बेटर है। अगर आपके पास सेव अवेलेबल ना हो तो आप नमकीन भी ले सकते हो। जैसे कि मेरे पास यहाँ पे सेव अवेलेबल नहीं थे तो मैंने यहाँ पे नमकीन ले लिया है। अब नमकीन को हम यहाँ पर डाल देंगे और गाइज़ इसको चारों तरफ़ से ऐसे घुमाएँगे तो ये नमकीन है ना, वो अपने आप चिपक जाएगी। और गाइज़ ज़रा ध्यान से देख के करिएगा कि हमको नमकीन अच्छे से लगानी है, बिल्कुल अच्छे से पोर हो जानी चाहिए इसमें। एंड गाइस ये गरम गरम ज़्यादा होता है तो बिल्कुल ध्यान से करना है आपको। तो गाइज़ मैं आपको इसका टेस्ट बता देती हूँ कि कैसा बना। तो गाइज़ देखिए आपको कैसा लगेगा ये टेस्ट। तो गाइज़ इसको तो ये वाला टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा था। ये बोल रहा था कि अच्छा बना है बट गाइज़ फिर मैंने बोला कि रिएक्शन बता कि रिएक्शन कैसा लग रहा है। तो गाइज़ मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टाटा बाय।